इका तिरा नाम है साजा जी दोस्तों तो मैं गुंत गुमाते बिड़ते आ गया हूँ आर्क अप ट्रम्प यह जो पैरिस के अंदर यह वीजय स्थम है जब ने पॉलियन अपने युद्ध जीत के आया था तो इसी जगे पे अपने आदमी के साथ आकर रुटा था उसके बाद किंग ने जो साइम पे किंग लुईस था जो उसने उस युद्ध की जीत के वाजब घ्रम्प नेपॉलियन यहां पे आया था तो इस युद्ध की जीत के लिए याद में यह स्थम बना दिया जैसे कि इंडिया के अंदर इंडिया गेट है ऐसे ही यह आर्क अप ट्रम्प है जीत की निशानी और इस गेट के अंग उपर आप जाते हो इसमें करीब 273 सीड यह है 273 और उपर से खड़े हो के आप पूरे पैरिस के नजारा ले सकते हो इसे ही न इसके साथ में आप रेख रहे होगे वह है आईफिल टावर अब बना आईफिल टावर के उपर भी जाके यहां पूरे पैरिस इसके सिटी के नजारा ले सकते हो इसके ओपर भी और इस गेट के खास बात क्या है इस गेट के ना गोलाई में बिल्कुल चारो तरफ बारा रोड बने हैं और वो क्यों बने हैं वो मेरे को पता नहीं और इसके जो चारो किलर के उपर जो यह स्टेचु बने हो नहीं इनका जो इनके जो सैनिक थे उनकी जो लाशब हो उनको भी इसके नीचे दबनाया गया है बिसीकली छोड़ी स्टोरी यह है कि यह एक पैरिस का विजस्तम है और यह इंस्पार है रोमा के विजस्तम से मैं आया था यहां पर सवाट नहीं साथे आट बजे आया था मैं अच्छा यहां पर साथे आड बजे मैं इसके ऊपर जाना चाहता था यहां भी सिटी का विए लेना चाहता था मगर इसकी ना एंट्री होती है दस बजे बंद मगर आज इन्हों ने ना सवा आट बजे ही एंट्री बंद करती उसका रीजन मेरे को पता नहीं है बाद है चैयद उसका एक रीजन यह है कि यहा उन को इनका प्रो टेस्ट चल रहे है कहों सक– c語शित से हमै प्रेश Ano क्योंकि मैं लास्ट नाइट आर्क ऑफ ट्रैम के ऊपर नहीं जा सका तो इसलिए मैंने फिर से प्लान बनाया और नेक्ट मोर्निंग मैं फिर से आगया टेरंस व्यू लेने के लिए आर्क ऑफ ट्रैम आप डारेक्ट रोड क्रोज करके आर्क ऑफ ट्रायम पर नहीं जा सकते इसके लिए आपको लेना पड़ेगा यह वाला अंडर पास और टेरेंस प्रक पहुचने के लिए आपको चड़ने पड़ेगी 230 स्टेयर्स आपको अनद गया अनद गया आपको जलते थक्यों आपको आपको अनद प्रॉम आपको फ्रॉम्प यह यह वाल आपको सब्सक्राइब गया अनद अच्ट इस दिली में मारा इंडिया गेट है, ऐसे ही जब नेपोलियन अपने जबोर को जीत के आया था तो यह इसी जगह पर आगे उखा था और यह भी कोई एंट्री गेट है, मगर भी फाइनल नहीं है, 273 है, स्टेयर्स और फाइनल यहाद लगवा लगवा फूच गया मैं, यह है एंट्री यह देखो, यहाँ से आया था मैं, और उपर पहुच गया, बहुत से लोग सुनी बैठे विए तेहरंस पर पहुचने से पहले आप पहुच होगे आर्क ऑफ ट्राइंप के बस्ट क्लोफर, जहाँ पर आपको आर्क ऑफ ट्राइंप से रिडेटिड कुछ इनफर्मेशन मिलेगी यह है नीचे का जरीश है, यहाँ भी विजवत जल करिया, विजवत जल करिया, विजवत जल करिया यह है आर्क ऑफ ट्राइंप से गिरे वे, तूटे वे कुछ पार्ट और सेकेंड कलोर पर आपको आर्क ऑफ ट्राइंप की पूरी हिस्ट्री देखने को मिलेगी और यहाँ पर आर्क ऑफ ट्राइंप का पाइनल मोडल रखा हुआ है, पाइनल मोडल इसलिए इससे पहले इसके चार मोडल रिजेक्ट किये जा चुके थे और आर आरे उसकेंड कि अप्राइंप को मूडल रखा हुआ है खरला आर किज पार आर को मूडल रखा हुआ है झाल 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 तो वहाँ पर नेपोलियन की आर्मी बेस्ट आपको चैस मिल जाएगी जो बहुत सुंदर थी मगर थोड़ा कोस्ट ली जनूर थी ये आर्ड़ा के आर्ड़ा के आर्ड़ा के आर्ड़ा के प्रांस मिलिटरी के मार्शल्स के नाम लिखे वे हैं जी तो दोस्तों मैं आ गया हूँ अब ना उपर से नीचे उपर से नीचे उतलब टैर्रेस से आ गया हूँ नीचे और जो इनकी यहां पर अमर जवान जोती है हिनली में अपना ही के आर्ड़ा के लुद्स अपने इसमें बोल देरे, tomorrow's 다음 जोती हिन तब भी चूनाँ आप तर्ड़ा के इसमें एक Topips प्रके मेंए आपनों सेरह को चैने और आपना हूँ निचे आरू एक कैमरा लगावा है उपड़ से जब हम देख रहे हैं ना नीचे का दीगा तो यह रहा है आर्क ओफ ट्राइम्प के चार पिलरों पर चार अलग-अलग स्कल्प्चर्स बने वे हैं जिनका अलग-अलग मतलब है